Ram Mandir बनाए जाने को लेकर लंबे समय से किए जा रहे संघर्ष को आखिरकार सफलता मिल ही गई और 5 अगस्त 2020 को राम मंदिर निर्माण का शिलान्यास पूरा हुआ। भूमि पूजन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अपने हाथों से किया। इसी बीच सोशल मीडिया पर कुछ पुरानी तस्वीरें वायरल हो रही हैं। ये तस्वीरें दिवंगत पूर्व प्रधानमंत्री राजीव गांधी की हैं, जो फिलहाल सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हो रही हैं। वायरल हो रही तस्वीर के साथ एक दावा भी किया जा रहा है। दावा ये है कि ये तस्वीर है उस भूमि पूजन की जो 9 नवंबर 1990 को हो चुका है, यानी कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष की एकादशी को, जिसे हम देवउठनी एकादशी कहते हैं। कांग्रेस की सरकार ने भी उस समय तिथि का ख्याल रखा था। तब के पंडे आज की तरह ढोंगी नहीं थे, उन्हें सब बातों का ख्याल था। माफ़ कीजिए सरकार, आप सिर्फ हिंदुत्व का ढोंग करते हैं, सनातन वैदिक धर्म व उसकी परंपरा का चुटकी भर ज्ञान नहीं आपको। सैकड़ों की तादाद में सोशल मीडिया यूज़र्स ने इसी दावे के साथ इस तस्वीर को पेश किया है। लेकिन भाजपा और कांग्रेस के बीच सियासी खेमे में जो खींचतान है उससे तो सभी भली भांति परिचित हैं और उसी को देखते हुए जब इस तस्वीर की जानकारी जुटाई गई तो दूसरा सच निकलकर सामने आया। सोशल मीडिया पर वायरल हो रही राजीव गांधी की ये तस्वीर है तो 1990 की ही, लेकिन ये तस्वीर राम मंदिर भूमि पूजन किए जाने की नहीं है, बल्कि इस तस्वीर में राजीव गांधी इस्कॉन के हरे कृष्णा सदस्यों से भगवत गीता की प्रति लेने जा रहे हैं, जो कि रूसी भाषा में है। ये तस्वीर उसी वक्त की है। ये सच है कि राजीव गांधी ने 9 नवंबर 1990 को राम जन्मभूमि विवादित क्षेत्र में शिलान्यास की अनुमति दे दी थी, लेकिन चुनाव के चलते वो हमेशा इस चीज़ से दूर ही रहे। इसलिए आपको बता दें कि सोशल मीडिया पर वायरल हो रही राम जन्मभूमि पूजन की तस्वीरें, जिन्हें भूमि पूजन का दिखाया जा रहा है, वो इसकी नहीं है, बल्कि इस तस्वीर में वो इस्कॉन के सोवियत सदस्यों से मुलाकात कर रहे थे। आप देख रहे हैं Ghamasan डॉट कॉम। और भी न्यूज़ अपडेट्स पाने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।